तो भाई इस वीडिये में हम लोग कंपेरिसन करेंगे सैमसंग डोडा का फ्रांस प्रो और टैक्सिस प्रो विनर एंड्रू जैक्ट का और ये दो ही मिस्ट्र ओलंपिया 2024 में हमको आमने सामने देखने वाले हैं और इन दोनों की टक्कर हो सकती है इनकी अलग अलग प्लेसिं में एंड्रू जैक्ट का टैक्सिस प्रो है और अभी जो रीसेंटली लास्ट वीक हुआ है सैमसंग डोडा का फ्रांस प्रो तो इन दोनों ही कॉंटेस्ट में जैसे भी फिजीक्स इन दोनों की निकल कर आई थी और दोनों के ही सारे पोसे कंपेर करेंगे तो मेक्शर ये वीडियो पुरी जरूर देखना फ्रेंट डोबल बाइसेप्स की बात करते हैं तो दोनों का ये पोस बहुत जादा शांदार आता है बट अगर आप मिडि सेक्शन देखोगे तो आपको एंड्रू जैक्ट का मिडि सेक्शन बहुत जादा इंप्रेसिव लगेगा उनका ए अगर देखने को मिलता है और अगर आप प्र पोश्योंस देखोगे तो प्रोपोर्शन आपको ज्यादा बैटर एंड्रू चेक्ट के लगेंगे और सेंचंग की बात करोगे तो काफी अच्छा खासा साइज हमको और और आल बडोडी में देखने को मिलता बट मेरे को ये ज्यादा बेटर एंडू जैक्ट का लग रहा है because proportions बहुत ज्यादा अच्छ हैं बिल्कुल एक classic physique की नजर आती है आपको midsection आपको पतला दिखता है और lats का देख सकते हो seratus interior देख सकते हो but samsung डॉड़ा कहीं न कहीं अपने midsection से मार खाते हैं इस पोज में बाकी quads पहुत अच्छ हैं chest, shoulders और arms वी काफी अच्छा खास साइज carry कर रहा है but एंडू जैक्ट का मेर को इस बार का Texas Pro में सबसे best performance इस बार का लगा है front lat spread की बात करते हैं तो again आप इसमें भी देखते हैं जो samsung doda है last time से improvement हमने देखिया because last few years में हमने देखा है जो भी इनोंने competition इवन के Arnold में भी जो compete कर रहे थो mid section बाहर को आयता है, flat side पे आयता है but इस बार आपको 4 apps visible दिखाई देंगे और दूसरी तरफ अगर आप Andrew Jack को देखोगे तो उनका पूरा फिजीक अपर बॉड़ी का जो है जो वी टेपर है overall बहुत ज़्यादा शांदर नजर आएगा आपको stylization दिखेंगी चेस्ट में, lats में overall बहुत ज़्यादा अच्छी फिजीक नजर आएगी वहीं अगर आप सिर्फ अपर बॉड़ी की बात करेंगे तो samsung डॉड़ा again Andrew Jack के comparison में अच्छे नहीं लग रहे है overall ठीक है अपर बॉड़ी बट थोड़ा सा कहीं न कहीं और काम करना पड़ेगा बट अगर quards की बात करोगे तो quards में easily जीच जाते हैं quards बहुत ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं अगर यहीं अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपको जो samsung डॉड़ा है वो ज़्यादा impressive लगने वाले हैं because आप quards और hamstrings वाला side देखोगे तो इस pose में ज़्यादा better samsung डॉड़ा के नजर आ रहे हैं और अगर आप arms भी देखोगे तो overall arms आपको ज़्यादा better samsung डॉड़ा के ही लगेंगे और दूसरी सरफ एंडुड़ जग्ड की बात करें तो mid section बहुत ज़्यादा impressive नहीं लगता है और glutes hamstrings हमने Olympia के stages पे भी देखा है कि इस pose में इनके जो legs हैं बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं लगता है overall और इनका upper body अभी फिलहाल ठीक है बट samsung डॉड़ा का overall यह pose conditioning size काफी अच्छा लग रहा है बैक double biceps की बात करें तो इसमें अगर आप देखोगे एंडुड़ जग्ड थोड़ से ज़्यादा wide आपको नज़र आएंगे as compared to samsung डॉड़ा और आप lower section देखोगे upper body का अंडुड़ जग्ड का तो वह भी बहुत ज़्यादा आपको small नज़र आएगा और अगर आप samsung डॉड़ा की बात करते हैं तो आपको upper back ज़्यादा dense नज़र आएगी ज़्यादा separation नज़र आएगी middle traps आपको बहुत heavy लगने वाले हैं और shoulder arms भी बहुत ज़्यादा के लग रहे हैं और अगर हम glutes की बात करते हैं तो samsung डॉड़ा ने बहुत improvements कर रहा है अपने glutes में आपको पहले से ज़्यादा rib नज़र आएंगे और वहीं अगर हम and reject की बात करें तो इनके glutes काफी सही हैं but hamstrings वाली side पे देखोगे तो आपको ज़्यादा better hamstrings जो हैं samsung ड samsung डॉड़ा का overall density बहुत ज़्यादा अच्छा है और इस पोस में उनका overall अच्छा लग रहा है hamstrings, lutes, overall back इनकी बहुत अच्छे लग रही है तो यह पोस जाता है samsung को back lat spread की बात करते हैं तो इसमें upper back काफी दोंगी काफी impressive आपको नज़र आएगी बट जो middle traps ने density नज़र आएगी वो आपको samsung डॉड़ा की थोड़ी सी better नज़र आने वाली है glutes hamstrings वाला side अगर आप देखोगे तो आंडूज जैकट के glutes काफी impressive लग रहे हैं काफी अच्छा conditioning है और hamstrings की बात करें तो आपको ज़्यादा better hamstrings samsung डॉड़ा के नज़र आएंगे और काफी samsung डॉड़ा के काफी अच्छे नज़र आ रहे हैं और Andrew Jack की फिजीक में बहुत छोटी छोटी बारीकिया है जो की अगर काम करेंगे तो इन पोटेंशल है इनका जीतने का कि Mr. Olympia का title भी एक दिन ज़रू जीतेंगे बट अभी फिलहाल के लिए ये पोज samsung डॉड़ा को जाता है एनी साइड ट्राइसेप्स की बात करते हैं तो एंडू जेक्ट का अपर बॉड़ी चेस्ट शूर्डर्स ट्राइसेप्स काफी रिप्ड आपको स्टाइरेशन देखने को मिलेंगी और सैंसंग डॉड़ा की बात करें तो मिड सेक्शन आपको काफी इंप्रेसिव लगेगा और सैंसंग डॉड़ा का लेक्स वैला जो साइड है ग्लूट्स हैंप्रेसिव लगने वाले हैं वहीं एंडू जेक्ट का अगैन इस पोज में भी आपको हैंप्स्रिंग में दिक्कत नजर आएगी हैंसंग का साइज आपको उस लेवल का नजर नहीं आएगा जो कि सैंसंग डॉड़ा भी कर रहे हैं और मिड सेक्शन भी थोड़े से सॉफ्ट नजर आ रहे हैं इस बार टेक्सिस प्रो में तो देखते हैं इस पार इन दोनों का क्या इंप्रूव्मेंट दे पूब्लीक साइड है वो आपको बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लगने वाला है एस कंपेड़ तो सैंसंग डॉड़ा विकोज उनका बिल्कुल डिफाइंड है मिड सेक्शन और बहुत इंप्रेसिव मिड सेक्शन एंडुजेक्ड करते हैं और लेक्स की बात करें तो ल बिल्हाल यह पिक में उस लेवल का दिखाई नहीं दे रहा है और एंडुजेक्ड तो पिक में भी जैसे लग रहे हैं और रियल में भी ऐसे ही लगते हैं जब यह बोज मारते हैं और इनका मिड सेक्शन वाला कोई भी पोज होता है बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नजर करते हैं वही अगर आप एंडुजेक्ड के बात करोगे तो इंप्रेसिव है इनका यह पोज बट अगर आप आम्स देखोगे तो इस पोज में सैंसंग डॉड़ा के आम्स बहुत बड़े लगते हैं और फुल वेस्कुलर नजर आते हैं और एंडुजेक्ड का इसमें स्ट के साथ और मिस्ट्र ओलंपिया को सिर्फ फाइव डेज सिक्स डेज रह गए और अभी इससे और ज्यादा कंडिशन आते हैं तो बहुत मज़ा आने वाला हमको टक्कर देखने में हाडी डेरेक और सैंसंग डॉड़ा का भी फिलहाल आप दीख सकते हैं अभी यह फाइव ड क्यारी रहती है जो भी फिजीक अप्डेट वगारा देते रहते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा रिब लगते हैं बहुत ज़्यादा शाप लगता है और ऐसा लगता है कि शायद यह जीट जाएं बट जैसे स्टेज पर आते हैं तो कहीं ना कहीं सॉफ नजर आते हैं निक वाकर से भी इनकी कड़ी टकर होगी विकॉस निक वाकर भी एक ऐसे अथलीट है जो कभी भी सॉफ नजर आते नहीं स्टेज पर बहुत ज़्यादा ड्राइ होकर आते हैं तो इस बार देखते हैं क्या प्लेसिंग रहती है सैमसंग डॉडा और एंड्रू जैक्ट की त उसमें जीते हैं सैमसंग डॉडा